बरवाला का बदहाली होने का कारण आपका है या विधायक जी जोगीराम सिहाग ने किसने इस हालात को बदलने में जिसने नाकाम है और एक तरह से हालात जो है खस्ता से खस्ता होते जा रहे हैं बरवाला की स्थिति ऐसी है, दोषी कौन है, आप या विधायक?
नहीं नहीं, कोई दोषी नहीं है। अब वो डिपार्टमेंट अलग काम करता है, थोड़ा यहाँ से अलग।
विधायक जी के अंडर नहीं है।
नहीं, विधायक जी का तो देखो सारे सब कुछ अंडर आता
सब कुछ अंडर भी विधायक जी काम नहीं कराते, अधिकारी विधायक ही नहीं सुनते।
देखो मैं कहता हूँ कई बार ये विधायक जी तो प्रयास करते हैं, अधिकारी ना चतुराई का काम करते हैं। वो जो पब्लिक हेल्थ का डिपार्टमेंट में पंद्रह वर्षों से तो सत्रह वर्षों से तो मैं देख रहा हूँ,
चतुराई मतलब कि विधायक जी को भी गुमराह कर देते हैं, विधायक जी को लॉलीपॉप दे देते हैं, वो
बस लॉलीपॉप देने वाला ही काम हो जाता है।
विधायक जी ले लेते हैं।
मैं मैं ये कह रहा हूँ वो दे ही रहे हैं।
वो तो आप कह रहे थे मैंने जादू की छड़ी चला दी है, चेयरमैन का शपथ लिया, सवेरे पानी निकल गया, उसके तीन दिन बाद पानी ऐसा खड़ा रहा, आप खुद परेशान होते रहे, आप दर दर की ठोकरें खाते रहे, लेकिन पानी नहीं निकला। क्या रंग क्या था दोनों का अलग अलग रहना, विधायक और चेयरमैन का?
नहीं नहीं, वो रेगुलर बारिश आ रही थी, शायद आप बरवाड़ा की स्थिति आपने देखी नहीं थी।
मैंने बहुत अच्छी तरह से देख रखी है, मैं बहुत अच्छी तरह वाकिफ हूँ, यहाँ की जनता निरंतर संपर्क में रहती है।
आप बारिश में चलो एक काम कर लीजिए, बारिश के पानी के बारे में पूरे बरवाड़ा में किसी से पूछ लीजिए फिर पहले के कंपैरेटिव कितना जल्दी उतरा। विधायक
आपका तो लगभग चार साल बाकी है, आपका तो चार साल बचा हुआ है, विधायक जी को तो फिर छः साल बाद मैदान में कूदना है। कभी विधायक जी जो काम कर रहे हैं सही कर रहे हैं या आप वैसे ही आप उनकी चापलूसियाँ कर रहे हैं कि विधायक जी बढ़िया कर रहे हैं? पहले तो आप विधायक जी के बड़े खिलाफ थे, विधायक जी ने कह दिया ये गलत काम कर दिया, वो सुनने को तैयार नहीं होते, किसी की सुनते नहीं हैं, अधिकारियों की राह पर वो चलते हैं। अब आप कह रहे हैं कि विधायक जी ठीक कर रहे हैं, अगर कुछ आलोचना करना, अगर विधायक जी को लगता है कि कोई काम गलत हो रहा था बता सकते हैं।
नहीं नहीं, मैं मैं ये कह दूँ, मैं पहले भी कह रहा था आपको, जैसे कभी किसी के
मतलब मन में जो कड़वाहट था वो मिठास में बदल गया है।
नहीं नहीं, अगर जहाँ वो अच्छा करें तो अच्छा ही कहना पड़ेगा, जहाँ गलत करेंगे तो मैं गलत भी कहूँगा।
अच्छा।
जहाँ अगर वो अड़ के चलेंगे, मुझे लगता है बरवाड़ा सेल के लिए नुकसानदेह काम कर रहे हैं और विधायक जी डिक्टेटरशिप अपनाएंगे जहाँ, वहाँ खिलाफ भी बोलूँगा मैं, इसमें क्या बात है।
फिलहाल हम लोग हैं बरवाला में और बरवाला नगर पालिका के चेयरमैन हमारे साथ है रमेश बैटरीवाला, हम बात करेंगे इनसे। रमेश जी नमस्कार।
नमस्कार, सबको प्रणाम, नमस्कार।
रमेश जी, बरवाला का बदहाली होने का कारण आपका है या विधायक जी जोगीराम सिहाग ने किसने इस हालात को बदलने में जिसने नाकाम है और एक तरह से हालात जो है खस्ता से खस्ता होते जा रहे हैं बरवाला की स्थिति ऐसी है, दोषी कौन है, आप या विधायक?
नहीं नहीं, कोई दोषी नहीं है। मैं ये कह दूं, विधायक जी भी चाह रहे हैं विकास जल्दी हो और मैं भी चाह रहा हूँ विकास जल्दी हो, विकास के काम दोनों चाहते हैं। लेकिन
विकास के काम में विकास आप लोगों का तो हो रहा था, आप भी चेयर में बैठे हो, जनता ने बिठा दिया, उनको भी एक तरह से लाल बत्ती मिली हुई है और गवर्नमेंट साथ में, विकास तो दोनों का हो गया, जनता का तो नहीं हो रहा।
नहीं नहीं, आ, आपका राइट बनता है, आप जो कह रहे हो, जनता भी, मैं मानता हूँ कि जनता भी देखो दुखी है, दुखी लोग बोलते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। मैं ये नहीं कहता भी जनता की गलती है, लेकिन एक स्थिति होती है, जैसे कि हमारी जो टेंडर प्रक्रिया है, आपने देखा है थोड़ा ई टेंडरिंग को लेकर सरपंच भी बैठे हुए हैं। भाई जो ये
आपको भी दिक्कत है ई ट्रेंडिंग को लेकर?
ई टेंडरिंग से मैं ये कहता हूँ, ई टेंडरिंग से पारदर्शिता तो आ रही है, इसमें कोई दो राय नहीं। माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल जी की जो सोच है ये अभी पारदर्शिता से सारे काम हो और जो भी टेंडर लगे वो पूरी पारदर्शिता के साथ लगे और सारी जनता को ये पता हो कि इसके ऊपर क्या कितनी ईंटें लगनी है, कितनी बजरी लगनी है, कितनी रोड़ी लगनी है, कितनी सीमेंट, सारी डिटेल ऑनलाइन सबके सामने होती है। और कोई
चलो वो तो विकास आपके लिए सड़कों की बात करें, विकास की अगर बात करें, गंदगी इतनी है, बेसहारा पशु इतने हैं, आप ना बरवाला के रोड की अगर बात करें, मेन सड़क में हालात ये गंदगी है, पॉलीथीन पड़े, कचरा पड़ा हुआ है, गलियों में जाओगे गंदगी है, ऊंचे नीचे सीवर के ढक्कन है, मतलब करें क्या? आप विधायक जी जाएंगे उठाने या आप जाएंगे या कर्मचारी आप लगा के उसको दुरुस्त करेंगे?
देखो ये काम डिपार्टमेंटों का होता है, इसमें कोई दो राय नहीं। विधायक जी भी प्रयास कर रहे हैं, आप सुनिए थोड़ा, क्योंकि आप बोलते हैं सुनते कम है, बोलते ज़्यादा है। मैं यही कह दूँ, आप हमारी भी सुनिए। मैं ये कह रहा हूँ, जब भी कोई हमें कोई नया भवन बनाना था, कोई बिल्डिंग बनानी होती है, तो पुरानी चीज़ों को उखाड़ना पड़ता है।
अच्छा,
आप अपना मकान भी तोड़ेंगे, एक बार बनाना नया बनाना जब आपको पड़ता है तो सारी चीज़ें आपको खिंडी खिंडाई दिखाई
मतलब विधायक जी के आप सहमत हैं कि हमने बरवाला को एक बार खिड़ाना है, उखाड़ना है, सारा उखाड़ के फिर देखेंगे, जब होगा देखेंगे, नहीं होगा तो कोई नहीं, कोई और आएगा और कर, करेगा काम।
तो आप बताइए, अगर कोई बिल्डिंग नीचे दब गई है, अगर वो कंडम हालात में है, कोई दिक्कत है, तो उसको बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा? तोड़ना नहीं पड़ेगा उसको। वैसे तो आप चाहे कुछ कह लीजिए, लेकिन
चुनाव से पहले तो आप कहते थे बरवाला को साला उजाड़ के रख दिया, खोद के रख दिया, सारा सड़कें ऐसे हालात कर दिया। अब आप उसी बात को सहमति करें, बोला कुछ करना है तो खोदना पड़ेगा, इसको वो करना पड़ेगा, तोड़ना पड़ेगा, कमाल है।
सुनिए, मैंने आप फिर वही बात, आप कोई भी इंटरव्यू मेरा उठा के देख लीजिए, मैंने हर समय ये कहा था बरवाला की तस्वीर बदले में दो साल का वक्त चाहिए। आप किसी भी मंच पे देख लीजिए, किसी भी मेरी जनसभा में देख लीजिए, वोट मांगते समय भी मैंने जनता से निवेदन किया था कि भाई ये नहीं है कि आप पंद्रह बीस साल की समस्या एक मिनट में दूर होने वाली होती है, नहीं होती, लेकिन जैसे टाइम लगता है भाई दो साल का मुझे वक्त चाहिए। जैसे ही आप समय देख भी रहे हो, जब दो साल पूर्ण होंगे तो आपको सारी चीज़ें स्वयं तक नजर आएंगी। और मैंने आपको भी कहा है, आपने भी मुझे काफ़ी बार इंटरव्यू लिया और हर बारी मैंने ये कहा है, जो व्यक्ति
क्या आपके पास कर्मचारी पूरे हैं? आपके पास कर्मचारी पूरे हैं सफाई व्यवस्था के लिए और के लिए जो गलियों को साफ करना है, पार्कों को साफ करना है, सड़कों को साफ करना है, कर्मचारी पूरे हैं?
देखिए मैं ये बता दूं, कुछ से टेंडरिंग हमारी हो गई है, जैसे डोर टू डोर कचरा कलेक्शन का हमारा टेंडर अभी ये मैं आपको दिखा दूं क्योंकि आपका कैमरा दूर है, इसकी परमिशन आ चुकी है, दो चार दिन में नया काम स्टार्ट हो जाएगा। उससे पहले भी जो टेंडर चल रहा था, पहले के टेंडर प्रक्रिया के हिसाब से ही जो चली आ रही थी, चल, चली आ रही थी। अब जो हमारा सफाई का जो टेंडर है इस प्रकार से किया गया एनजीटी की गाइडलाइन के अनुसार, जिसके अंदर जो सफाई ठेकेदार है तोल के कूड़ा उठाएगा और जैसे जितना वो वजन करेगा, जितना वो वजन देगा, उसी हिसाब से उसको पेमेंट अदाई होगी। तो इससे साफ है जितना जो वो अड़ंगा उसको उठाना होगा, वो अड़ंगा ज़्यादा से ज़्यादा उठाएगा तो ही उसको पेमेंट होगी।
उसकी मॉनिटरिंग होएगी या उसके ठेकेदार के ऊपर छोड़ देंगे ताकि ठेकेदार अपने पैसे छापने में लग जाए और वहाँ पे हिस्साबंदी हो?
नहीं, मैं ये बता दूं, हमारी हर चीज़ की सब कमेटियां बनी हुई हैं। हमारी जैसे बड़ी सरकार होती है, नीचे एक मंत्री होते हैं, हर किसी को अपना विभाग दिया जाता है। तो हमारी जो छोटी सरकार है इसके अंदर भी हमारे विभाग होते हैं, जैसे वित्त विभाग किसी के पास है और सैनिटरी का विभाग किसी के पास है, और अधिकारियों की तो जिम्मेवारी बनती है, तो हमारी भी मॉनिटरिंग साथ साथ सब कमेटियों की होती रहती है। जो सब कमेटियों की जो रिपोर्ट आती है हम उसी अनुसार आगे सारी कार्रवाई होगी।
जैसे इलाके में कई क्षेत्र में पानी की दिक्कत है, पानी की समस्या है, पानी अभी तक पहुंचा नहीं पाए आप लोग। विधायक जी भी बड़ी बड़ी बातें करते हैं, आप भी बड़ी बड़ी बात कर लेते हैं, लेकिन समस्या जो की तू है, अभी भी पीने की पानी की समस्या है लोगों को। वहीं पे सीवरेज व्यवस्था की बात करें, सीवरेज आपके जाम है, कई जगह तक सीवर का पानी ओवरफ्लो होता रहता है, उसकी कोई समस्या नहीं है। अगर बात करेगा कौन इसको, इस हालात को बदलेगा कौन?
देखिए, ये बदलने की जिम्मेवारी जनता ने बिल्कुल मेरे ऊपर भी दी हुई है और विधायक जी को भी दी हुई है, दोनों की जिम्मेवारी है, मैं ये बता दूं। लेकिन जो पब्लिक हेल्थ का डिपार्टमेंट है वो बिल्कुल हमारे से अलग है। जहाँ भी आप जो भी समस्याएं देखोगे आज बरवाला शहर के अंदर, तो आप जितनी भी समस्याएं देखोगे वो पब्लिक हेल्थ को लेकर की है। जितनी भी पब्लिक हेल्थ, चाहे आप किसी गली में चले जाइए या कहीं भी चले जाइए, अगर पानी खड़ा है तो आप कमेटी की वजह से खड़ा हो तो आप मुझे बता देना।
बदलने की सुनो, बदलने की जिम्मेदारी आपकी है। न तो विधायक जी से आपका वो मिलता, न उनका, दोनों अलग अलग चल रहे हो आप लोग। दोनों इकट्ठे बैठ के अगर किसी समस्या को दोनों मिलकर हल हल करेंगे तो अधिकारी भी काम करेंगे, कर्मचारी भी काम करेंगे, और आप लोगों की एक तरह से जो कि जिस मुहिम के साथ आप चलना है, बरवाला को हमने अच्छे स्थिति में ले जाना है, बरवाला का सुधार होना है तो सुधार भी हो पाएगा। जब तक इकट्ठे नहीं होंगे तब तक किस तरह से सुधार करेंगे आप?
नहीं नहीं, आपको अलग किसने कह दिया?
अलग दिखते हैं आप लोगों की बातें अलग होती है। आप लोग कभी इकट्ठे बैठ के आपने सलाह मशवरा किया है कि हाँ हमें ये समस्या है, इस समस्या का हल होना चाहिए?
नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। समय समय पर राय मशवरा मैं भी विधायक जी से करता रहता हूँ। कोई ऐसी बात है तो विधायक जी भी कर लेते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। और जहाँ तक अब व्यवस्था सुधारने की बात है तो दोनों ओर से प्रयास हो रहा है, और मुझे लगता है जिस प्रकार से प्रयास हो रहा है तो आने वाले समय में बरवाला की हालत अच्छी बदल जाएगी, खूबसूरत तस्वीर होगी। मैं ऐसा बरवाला शहर की जनता को विश्वास दिलाता हूँ। और जो मोस्टली समस्या है हमारी, मैं ये कह दूँ, कुछ मजबूरियाँ हो जाती हैं पब्लिक हेल्थ जैसे डिपार्टमेंट है, क्योंकि वो नगर पालिका के अंडर होगा ना तभी काम थोड़ा सा तालमेल हो जाता है। अब वो डिपार्टमेंट अलग काम करता है, थोड़ा यहाँ से अलग।
विधायक जी के अंडर नहीं है?
नहीं, विधायक जी का तो देखो सारे सब कुछ अंडर आता
सब कुछ अंडर भी विधायक जी काम नहीं कराते, अधिकारी विधायक ही नहीं सुनते।
देखो मैं कहता हूँ कई बार ये विधायक जी तो प्रयास करते हैं, अधिकारी ना चतुराई का काम करते हैं। वो जो पब्लिक हेल्थ का डिपार्टमेंट में पंद्रह वर्षों से तो सत्रह वर्षों से तो मैं देख रहा हूँ,
चतुराई मतलब कि विधायक जी को भी गुमराह कर देते हैं, विधायक जी को लॉलीपॉप दे देते हैं,
बस लॉलीपॉप देने वाला ही काम हो जाता है।
विधायक जी ले लेते हैं।
मैं मैं ये कह रहा हूँ वो दे ही रहे हैं। आज मैं माननीय श्री जोगीराम सियाग जी की ही बात नहीं कर रहा, इससे पूर्व भी दो तीन विधायकों को इसी प्रकार से लॉलीपॉप दे चुके हैं। काम करना कराना कुछ नहीं है, हाजिरी पे ज़्यादा विश्वास रखते हैं। भाई एमएलए की हाजिरी मार दो, इनको पता है एमएलए कोई भी बने उसकी हाजिरी मारने के माहिर होते हैं। हाजिरी मार के उनको खुश कर देते हैं, उनको काम से फिर थोड़ा सा रिलैक्सेशन मिल जाता है।
तो फिर मतलब अगर चेयरमैन शिकायत करेगा तो विधायक नहीं सुनेंगे उनकी कि अधिकारियों ने जो कह दिया वो ठीक है और चेयरमैन जो बात बता रहे हो वो गलत है, विधायक सुनने को तैयार नहीं होते आप लोगों की बात।
नहीं नहीं, हम खींच के ले रहे हैं बिल्कुल।
विधायक को ही हम अधिकारियों
अधिकारियों को बिल्कुल खींच के ले रहे हैं और आने वाले समय में बता दूँ, अधिकारियों की चलने वाली नहीं है। अब काम बरवाड़ा की जनता जैसे चाहेगी उनको करना होगा, उनको बदलना होगा। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ और ये बदलेंगे।
बरवाला की जैसे तस्वीर किस तरह से बदलेगी, जैसे आने वाले समय में बरसात भी होगी, जैसे मौसम चेंज होगा, तो पहले किश्तियाँ और एक तरह से ट्यूब डालकर लोग यहाँ पे, यहाँ की तस्वीर वायरल होती थी, क्या उस उस स्थिति से इस बार आप लोग निजात पाएंगे या स्थिति वही होने वाली है फिलहाल की काम जो चल रहा है उस हिसाब से?
मैं ये कह दूँ, आ, आप देख रहे हो, पहले भी आप बरवाड़ा में आते थे, आप किश्तियों की बात मैंने जैसे ही कार्यभार संभाला तो तब बारिश आई, आपने देखा भी होगा हालात, तब भी आप पानी पे बड़ी बड़ी बातें होती थी, आप पानी देखिए उतरा भी सही।
वो तो आप कह रहे थे मैंने जादू की छड़ी चला दी है, चेयरमैन का शपथ लिया, सवेरे पानी निकल गया, उसके तीन दिन बाद पानी ऐसा खड़ा रहा, आप खुद परेशान होते रहे, आप दर दर की ठोकरें खाते रहे, लेकिन पानी नहीं निकला। क्या रन क्या था दोनों का अलग अलग रहना, विधायक और चेयरमैन का?
नहीं नहीं, वो रेगुलर बारिश आ रही थी, शायद आप बरवाड़ा की स्थिति आपने देखी नहीं थी तब।
मैंने बहुत अच्छी तरह से देख रखी है, मैं बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ, यहाँ की जनता निरंतर संपर्क में रहती है।
आप बारिश में चलो एक काम कर लीजिए, बारिश के पानी के बारे में पूरे बरवाड़ा में किसी से पूछ लीजिए भाई पहले के कंपैरेटिव कितना जल्दी उतरा।
जल्दी उतरा है, तो आने वाले समय में बरसाती पानी नहीं खड़ा होगा।
नहीं नहीं, मैं ये कह दूँ, अब जैसे सीवरेज की लाइन नहीं डल रही है, बरसाती पानी की भी लाइनें डाली जा रही हैं और पीने के पानी की भी लाइनें डाली जा रही हैं। मोस्टली मैं ये दिक्कत बता दूं, जो ये दिक्कत है पानी की, बरसाती पानी की, चाहे सीवरेज की पानी की दिक्कत हो या और पानी की दिक्कत हो, ये आने वाले समय में जल्दी दूर हो जाएगी।
तो विधायक जी काम कर रहे हैं बरसाती पानी के लिए, सही कदम उठा रहे हैं या गलत उठा रहे हैं?
देखो मैं ये कह दूं, प्रयास उनका अच्छा है, इसमें कोई दो राय नहीं। मैं आपको कह रहा हूँ, प्रयास कोई भी जनप्रतिनिधि होता है वो हमेशा ये चाहता है कि उसके एरिया का विकास ज़्यादा से ज़्यादा और जल्दी हो, लेकिन अधिकारियों को गुमराह करने की जो आदत होती है वो कई बार फ़ायदा इस चीज़ का उठा जाते हैं। मैं इस बारे में ये नहीं कहूँगा, मैं मीठी गोली दे देनी, चुसा देनी, हाँ जी कर देंगे, ये कर देंगे जी। आप बताइए, आप लगभग विधायक
आपका तो लगभग चार साल बाकी है, आपका तो चार साल बचा हुआ है, विधायक जी को तो फिर छः साल बाद मैदान में कूदना है। कभी विधायक जी जो काम कर रहे हैं सही कर रहे हैं या आप वैसे ही आप उनकी चापलूसियाँ कर रहे हैं कि विधायक जी बढ़िया कर रहे हैं? पहले तो आप विधायक जी के बड़े खिलाफ थे, विधायक जी ने कह दिया ये गलत काम कर दिया, वो सुनने को तैयार नहीं होते, किसी की सुनते नहीं हैं, अधिकारियों की राह पर वो चलते हैं। अब आप कह रहे हैं कि विधायक जी ठीक कर रहे हैं, अगर कुछ आलोचना करना, अगर विधायक जी को लगता है कि कोई काम गलत हो रहा था बता सकते हैं।
नहीं नहीं, मैं मैं ये कह दूँ, मैं पहले भी कह रहा था आपको, जैसे जैसे समय व्यतीत होता है तो विधायक जी मुझे समझ गए और मैं विधायक जी को समझ गया हूँ, ऐसी कोई बात नहीं है। अगर मुझे कहीं गलत लगेगा तो मैं उसके खिलाफ बोलता भी हूँ, मैं ये नहीं है मैं कभी किसी की चापलूसी नहीं करता। मेरे बारे में आप किसी से पूछ लीजिए, कभी किसी की चाप
मतलब मन में जो कड़वाहट था वो मिठास में बदल गया है।
नहीं नहीं, अगर जहाँ वो अच्छा करें तो अच्छा ही कहना पड़ेगा, जहाँ गलत करेंगे तो मैं गलत भी कहूँगा।
अच्छा,
जहाँ अगर वो अड़के चलेंगे, मुझे लगता है बरवाड़ा सेल के लिए नुकसानदेह काम कर रहे हैं और विधायक जी डिक्टेटरशिप अपनाएंगे, जहाँ वहाँ खिलाफ भी बोलूँगा मैं, इसमें क्या बात है।
तो मतलब दोनों मिलके चल रहे हैं। तो बरवाला के हालात जैसे बदहाल है फिलहाल की स्थिति की बात करें तो आप नीचे उतर के देखते ही आपके आसपास में कूड़ा इतना है, गंदगी इतनी है, कहीं भी जाएंगे तो कहीं पानी खड़ा है, कहीं मच्छरों का वो है पानी खड़ा है, तो तालाब में मतलब गंदगी बहुत है। वो सारी स्थिति कब सुधरेगी? लगता है कि विधायक जी के कार्यकाल में कुछ सुधार होगा या अगला जब जो भी नुमाइंदा बनेगा उनके साथ मिल बैठकर आप फिर काम की शुरुआत करेंगे?
नहीं नहीं, काम की शुरुआत हो चुकी है। देखो ये भी अपना प्रयास कर रहे हैं, चाहे विधायक अगले ये बने या और बने, देखो काम तो चलता ही रहता है ऐसे, ऐसा नहीं है कि काम बंद हो जाएगा। जो काम चल मैं कह रहा हूँ मैंडेट जनता ने पाँच साल के दिया है, कोई दो साल का छः महीने का तो नहीं दिया था।
सुधार कब होगा? मतलब जितना साल बचा हुआ उस हिसाब से धीरे धीरे काम करते चलेंगे और एंड तक हो सके जितना हो जाएगा हो जाएगा, लेकिन एकदम से स्पीड नहीं लानी काम में कि हाँ जनता के सामने रिजल्ट आए कि हाँ रमेश बैटरी वालों को हमने चेयरमैन बनाया था और जोगीराम सिहाग से साथ मिल के बरवाला का हालात बदलने में रमेश बैटरी वाले की अच्छी भूमिका रही।
नहीं नहीं, मैं बताऊँ, आइए जल्दी, शायद मीडिया को ज़्यादा जल्दी है, बरवाला की जनता ने तो पाँच साल के लिए मैंडेट दिया है, तो जब बरवाला की जनता ने मैंडेट पाँच साल के दिए तो आपको जल्दी क्यों है?
अच्छा। तो आपने तो बनते ही सुनो, आपने कहा था कि रेडी वालों के लिए उनकी स्थायी एक तरह से समाधान करूँगा, रेडी वालों के लिए आपने अभी तक क्या किया है? इतना लंबा समय हो चुका आपको बने हुए।
सुनो, वैसे तो हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने रेडी वालों के लिए इतना रिलीफ दिया है। आप छोटे छोटे रेडी वाले पटीदार जो बैठे हैं, पटीदार उनको लोन देने का काम कर रहे हैं।
वो लोन वो प्रधानमंत्री वो सेंटर की केंद्र की बात करें, आपकी स्वयं आपने कहा था कि उनको ऐसा स्थान दे देंगे दुकानदार परेशान नहीं करेंगे, उनको बार बार रेडी हटाना नहीं पड़ेगा, मैं उनका स्थायी समाधान करूँगा। उस पर आप कितने अभी तक पहुँचे कर पा रहे हो या अभी तक आपने सिर्फ बातें वो कर दी उसके बाद उस पर कोई गौर नहीं कर रहे?
फिर मैं आपको वही बात कह रहा हूँ, आपको जल्दी बहुत ज़्यादा है।
जल्दी नहीं है, जो समस्या उसकी बात कर रहा हूँ मैं।
नहीं नहीं, समस्या तो कोई आज तो आई नहीं है, समस्या समस्या पुरानी है।
फिर राजनीति बात कर रहे हैं आप, फिर फिर राजनीति वाली बात कर रहे हैं, वही आप वही उसी में अगर चेयर के कुर्सी में बैठते हैं, वो तो स्वयं स्वयं कहते हैं पहले रेडियो वाला का बेटा हूँ, आप कहते थे रेडियो वाला का बेटा हूँ, रेडियो वाला का भाई है मेरे, और उनके स्थायी निवारण समाधान करूँगा।
उनके लिए पक्का मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, रेडी वालों को भी पता है। मैं पहले वो परेशान रहते थे, आप कहीं भी देख लो उनसे यहाँ तक क्या है क्या डिक्टेटरशिप अपना करके कहीं रेडी सी इधर करा दी, कहीं उधर करा दी, पैसे तक वसूले जाते थे, किराया तक लेने वाले लोग होते थे। आज बताइए कहीं है? हमने बहुत सी चीज़ों को बदला है। आप
आपने बदल दिया कि नगर पालिका के कर्मचारी जाके उनको परेशान कर देते, उस पर आपने रोक लगा दी, लेकिन उनको स्थायी समाधान करने के लिए अभी आपने प्रयास नहीं किया।
तो उनके हमने उनसे सलाह मशवरा चल रहा है। जैसे हमारी एक सैनी पौंड है यहाँ पे, सुंदरीकरण का पैसा माननीय मुख्यमंत्री जी द्वारा सीएम अनाउंसमेंट करी गई थी, वहाँ पे हमारा विचार है उनको स्थायी जगह हम देंगे, जैसे उस पर काम स्टार्ट होगा तो जगह उनकी बन जाएगी, इसमें कोई दो राय नहीं है।
एक बहन बेटी के लिए आप कहते थे बहन बेटी बड़े परेशान होती है, मार्केट में आने के आती है तो उनको स्वच्छ के लिए वो होता है, समस्या होती है, दिक्कत होती है, उसके लिए वॉशरूम आपने कहाँ बनाया है? अभी तक इतना लंबा समय हो गया लगभग आपका, अभी तक महिला जो महिलाओं के लिए बच्चियों के लिए वॉशरूम की व्यवस्था आपने की है?
सुनो मैं बता दूँ आपको, आप देख ही रहे हैं मेन रोड सड़क का सारा काम चल रहा है। मेन रोड लगभग ढाई से तीन फुट ऊंचा उठाया जाएगा, दो फुट उठता है, ढाई फुट उठता है, यानी रोड का जैसे काम चलेगा वो लेवलिंग का काम है, वो ऊंचा उठेगा। अगर आज हम कहीं बनाते हैं उसको तोड़ने की दोबारा ज़रूरत पड़ेगी ना, हमारा अल्टरनेटर के तौर पे आज पुरानी जो नगर पालिका भवन है उसके अंदर हमने टॉयलेट बाथरूम बनाया हुआ और निरंतर हम देखते रहते हैं। कई बार ये नहीं मानता भाई मैं भाई हो जाए, दिक्कत भी आ जाती।
पुरानी बिल्डिंग में तो आपकी गंदगी बहुत है, मच्छर बहुत है, वहाँ तो पानी भरने के बाद लोग हालात ऐसे होते हैं, वहाँ तो इतना बुरा हाल होता है कि कोई सोच ही नहीं सकता वहाँ की अगर तस्वीर दिखाए तो। आप कह रहे हैं कि वहाँ जाएंगे बहन बेटियाँ स्वच्छ करने के लिए।
नहीं नहीं, बिल्कुल सामने ही है वो, बिल्कुल सामने है नगर पालिका भवन। आप पुराना आप जाके अभी संभालिए। रैन बसेरा भी हमने बना रखा है वहाँ पे। टॉयलेट की भी मैं ये बता दूँ, बीच बीच में देखो कोई चीज़ें ख़राब हो जाए तो बात अलग है, नहीं तो मैं स्वयं देखता रहता हूँ वहाँ। ठीक है, मतलब मेन रोड पे जैसी हालात हो रही है उससे बहुत अच्छी है, लेकिन मानता हूँ मैं अभी दिखते हैं, मैं ये नहीं कहता, मैंने कब कहा अभी दिक्कत नहीं है, मैं दिक्कत तो मैं खुद भी कह रहा हूँ। जब मैं कह रहा हूँ जैसे ही सड़क बनेगी ये सारे काम पूरे हो जाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं, सारे काम।
तो विकास विकास दिखना कब शुरू होगा? अभी तो दिख नहीं रहा, कहीं छुपा हुआ है, पता नहीं विकास घूमने गया है कहाँ गया है, लेकिन विकास दिखना कब शुरू होंगे जनता को कि हाँ विकास भाई शहर में आ गया है।
मैंने आपसे, मैंने पहले भी कहा था, बरवाला के जनता से मैंने ये कहा था पहले वोट मांगते वक्त भी, मुझे दो साल तो चाहिए, दो साल जब जैसे ही हो जाएंगे आपको सारी चीज़ें स्वयं नज़र आने लग जाएंगी।
तो दो साल बीतने में समय नहीं लगेगा, लगभग एक साल का समय तो होने वाला है, दूसरा साल शुरू हो जाएगा।
मैं यही कह रहा हूँ, आपको ज़्यादा जल्दी लग रही है, मुझे लगता है आपको, आपका कोई घड़ी या कोई टाइमिंग कोई अलग तरीके से काम कर रही है, कोई महीने में मुझे लगता है आप छः महीने का ही एक साल मानते हैं, ऐसा नहीं है। मुझे आज सात महीने भी नहीं हुए हैं अभी, आप बोल रहे हैं एक साल।
तो लगभग हो जाएंगे, सात महीने आपके हो गए तो आ ही गया, पता ही नहीं चलता।
लगभग तो, लगभग तो सारी चीज़ें आपको ये नहीं पता भाई महीना छः महीने में होता है एक साल या बारह महीने में होता है। अभी सात महीने
लगभग लगभग कह रहा हूँ सात महीने हो गए तो आगे, तो पाँच महीने बाद आपका हो जाएगा पूरा।
तो आप, आप बोलिए ना, आप आधा साल हुआ है।
हाँ, आधा साल से ऊपर हो गया आपका।
हाँ, अभी मैं कह रहा हूँ आधा साल से
चलो आधा साल में भी कुछ ना कुछ तो कर सकते थे, आपके पास पावर है, इतने सारे आपके एक तरह से पार्षद आपके उसमें टेंडर लग गए, टेंडर तो लग गए, लेकिन टेंडर में भी अगर बात करें पिछले वर्षों में जो एक तरह टेंडर में घोटाले आए थे, अलग अलग घोटाले, उस तरह के हालात तो इस बार नहीं होने वाले।
बिल्कुल नहीं होंगे। मैं कहता हूँ पूरी पारदर्शिता के साथ जिन बात को हम, जिन मुद्दों को लेकर आए थे, पूरी पारदर्शिता से काम होगा। एक करोड़ के हमारे लगभग टेंडर, एक करोड़ लगभग दो लाख के हो चुके टेंडर, जिसमें एक साढ़े सैंतालीस लाख रुपए का टेंडर हमारा खुल चुका है। एक फर्म जगन्नाथपुरी कोई फर्म है, उसको अलॉट हुआ है। एक आर डी हुड्डा या आर एस हुड्डा के नाम से बेंचों का टेंडर अलाट हुआ है। और लाइट का जो टेंडर है वो हमारी एक फर्म पंद्रह पंद्रह सोलह तारीख को उसका भी पता लग जाएगा। और जो हमारा सफाई का टेंडर है वो, वो भी हमारा स्टार्ट हो जाएगा अभी। वर्क ऑर्डर उसको हमने देने हैं, दो चार पाँच दिन में कभी भी वो काम नया स्टार्ट हो जाएगा। गाड़ी ट्रैक पे और गाड़ी अपनी मंजिल पे पहुंचेगी, मैं आप सबको विश्वास दिलाता हूँ।
जी बहुत बहुत धन्यवाद समय देने के लिए। रमेश बैटरी वाले चेयरमैन बरवाला से हैं, इन्होंने कहा कि हालांकि पहले आलोचना करते थे, अब थोड़ा सा हो सकता है मिठास दोनों में सहमति बन गई है विधायक और चेयरमैन साहब ने, और कहते हैं कि विकास काम शुरू हो रहा है, थोड़ा टाइम लगता है, वक्त लगेगा, दो साल के अंदर विकास दिखना शुरू होगा। अब हम देखने वाली बात यह है कि विकास कब से शुरू होगा। फिलहाल तो काम चल रहा है, रोड की स्थिति जो की तुम है तोड़ी जा रही है, नालियाँ बनाई जा रही है, लेकिन आने वाले समय में जो बरसाती पानी होगा उसकी निकासी कितनी जल्दी होती है। मेन जो समस्या है बरवाला की एक बरसाती पानी को लेकर है, शहर के बीचों बीचों एक तरह से तालाब की नदी की स्थिति बनती है, उसका सुधार होना जरूरी है। गलियों और सड़कें, सफाई व्यवस्था उसके लिए निरंतर कह रहे हैं मैंने शुरू की है, देखने वाली होगी। आगे अगले जैसे कि आपको कहीं लगता है कि कुछ समस्या है, कहीं सीवरेज का ढक्कन उखड़ा हुआ है, सफाई नहीं है, गलियों में कोई टूटी फूटी गलियां हैं, लाइटों में कोई समस्या है, तो कमेंट बॉक्स में फ़ोटो के साथ कमेंट करके बताएं ताकि ये देख के उस पर सुधार कर पाएँ।